कर दोस्तों आप सभी का स्वागत है दा फैमली रेसिपी में आज हम बनाने जा रहे हैं वेज मंचूरियन और राइस चलिए अब हम बनाना सुरू करते हैं हमने बाउल में गाजर शिमला मिर्च पत्ता गोभी हरी मिर्च ये सब को अच्छे से कद्दू कस करके ले लिया है अब बनाना सुरू करते हैं सबसे पहले हम इसमें थोड़ा सा चीरी फ्लेक्स डाल लेते हैं आधा चम्मच नमक स्वाज के अनुसर मंचूरियन को कलर देनी के लिए हम थोड़ा सा इसमें जलेवी रंग डाल देंगे इसे मंचूरियन बहुत सुन्दर दिखता है और इसमें हमें हाथ लगाना पड़ेगा क्योंकि हमें बॉल बनाने हैं हम मंचूरियन बॉल बना लेते हैं ऐसे और जब तक हमारे बॉल तयार होते हैं तब तक हमने गैस पे तेल रख दिया है गरम करने के लिए हमारे बॉल्स तयार हो गया है चलिए अब इसको तलते हमारे त दो चम्मच की करीब तेल, एक कटूरी हमने यह सारे सब्चियों को रखा हुआ था इसमें हम बनाएंगी मंचुरियन की ग्रेवी, स्वाज के अनुस्रा डालेंगे इसमें नमक, और थोडी तेल पका लेंगे इसमें, अब हम डालेंगे इसमें मंचुरियन मसाले के लिए, चिरी सॉस ले लेंगे, आधा चम्मच, आप चाहें तो चिंक्स का तैयार मसाला भी आता है, वो भी आप डाल सकते हैं, और चाहें तो बहुत आसानी से यह घर में भी बन जाता है, थोड़ा सा डाल देंगे हम सॉस, और एक से देड़ चम्मच के करीब हम कॉन्फोर को घोल देंगे, हमने एक से देड़ चम्मच कॉन्फोर को घोल लिया है, और भी इसमें डाल देंगे, आप इसकी मात्रा कम या जादा अपने हिसाब से कर सकते हैं, आपको गाड़ा चाहिए, पतला चाहिए, जैसा चाहिए वैसे आप डाल सकते हैं जो हमने सब्जियों से निकाला हुआ पानी था वो और इसके अलावा पानी और डाला है हमने दो ग्लास के करीब पानी और इसे अच्छे से खौला लेंगे पुलाव के तियारी कर लेते हैं हमने चावल पहले बना के रख लिया है आधे भाग पे हम जरे भी रंग विला देंगे पैन गरम हो गया है हम इसमें डालेंगे दो चम्मस तेल और डालेंगे थोड़ा सो जीरा सब्जीयों को डाल देंगे हमने थोड़ी सब्जी रख लेती पुलाव के लिए इन पुलाव में भी थोड़ा पुड़ा सामान डालेंगे इसमें हम सबसे पहले डालेंगे थोड़ा सा टमाटर सॉस सोया सॉस और चिली सॉस स्वाथ के अमसार नमक और हमें जो चामल बना के रखा है अब वो डाल देंगे लीजे हमारा मंचूरियन और मंचूरियन राइस तयार है अच्छा लगे तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए धन्यवाद और मंचूरियन ला चाम multiplाएन बना से कीजिए बना कीजिए स्थाह।